नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। History DSSSB PGT part 120 में। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोगों को इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, वहाँ से जाकर इसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं। इसमें क्वेश्चन नंबर वन है, इसमें निम्नलिखित संतों में से किसे उसके अनुयायी विष्णु का अवतार मानते थे? कौन से ऐसे संत थे जिनको विष्णु का अवतार माना जाता था, जो उनके अनुयायियों द्वारा माना जाता था? तो वो थे, आंसर होगा डी, चैतन्य। क्वेश्चन नंबर दो है, अकबर ने किसे कवि प्रिय की उपाधि से विभूषित किया? अकबर ने किसे कवि प्रिय की उपाधि से विभूषित किया? तो ये किया था राजा बीरबल को। आंसर होगा सी, राजा बीरबल को। क्वेश्चन नंबर तीन है, जिस चित्रकार ने तुजू के जहांगीरी के मुख्य पृष्ठ के लिए चित्र बनाया उसका नाम था। यानी तुजू के जहांगीरी के जो मुख्य पृष्ठ पर जो चित्र बनाया गया है किस चित्रकार द्वारा बनाया गया ये पूछ रहा है इसमें। तो वह चित्रकार हैं अबुल हसन। आंसर होगा सी, अबुल हसन। अबुल हसन को नादिर उल जमा की उपाधि भी दिया था जहांगीर ने अपने दरबार में। क्वेश्चन नंबर चार है, निम्नलिखित में से कौन सी जागीर स्थानांतरित नहीं की जा सकती थी? कौन सी जागीर जो है स्थानांतरित नहीं की जा सकती थी? तो वो जागीर है वतन जागीर। वतन जागीर जो है स्थानांतरित नहीं की जा सकती थी। क्वेश्चन नंबर पाँच है, मनसबदारी संस्था यानी मनसबदारी संस्था क्या थी ये पूछ रहा है इसमें। तो मनसबदारी संस्था जो है एक प्रकार की शासकीय नियुक्ति द्वारा होती थी। मनसबदारी संस्था शासकीय नियुक्ति द्वारा होती थी। क्वेश्चन नंबर छः है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर अकबर ने इबादत खाना का निर्माण किया? किस स्थान पर अकबर ने इबादत खाना का निर्माण किया था? तो ये निर्माण किया था फतेहपुर सीकरी में। यानी अकबर ने जो है 1575 ईस्वी में 1575 ईस्वी में अपनी राजधानी फतेहपुर सीकरी में इबादत खाना का निर्माण कराया था 1575 में। कहाँ पर? फतेहपुर सीकरी में। क्वेश्चन नंबर सात है, मुगल साम्राज्य के किस भाग को अहमद शाह अब्दाली ने सबसे पहले विजित किया? <coughs> सबसे पहले विजित किया यानी सबसे पहले विजय प्राप्त की, विजित का अर्थ होगा तो वो था पंजाब। आंसर होगा बी, पंजाब। <coughs> यानी अहमद शाह अब्दाली ने भारत पर प्रथम आक्रमण किया था कब? 1748 ईस्वी में। 1748 में सबसे पहले भारत पर आक्रमण किया था, लेकिन वो पराजित हो गया था। और यहाँ पर पूछा है कि सबसे पहले विजित यानी सबसे पहले विजय प्राप्त किया था किस साम्राज्य पर, तो ये किया था पंजाब पर। कब? 1750 ईस्वी में, जब पंजाब पर आक्रमण किया था ये दूसरी बार। क्वेश्चन नंबर 8 है, सुप्रसिद्ध कोहिनूर शाहजहां को भेंट किया। कोहिनूर हीरा का नाम है, तो सुप्रसिद्ध जो कोहिनूर हीरा था शाहजहां को किसने भेंट किया था? तो ये भेंट किया था शाहजहां को मीर जुमला ने। आंसर होगा बी, मीर जुमला ने। क्वेश्चन नंबर 9 है, निम्नलिखित में से कौन न तो जौहरी था और न ही शिल्पकार? कौन था वो? तो वे थे मनुची। आंसर होगा डी, मनुची। मनुची जो है दारा शिकोह की सेना में जो है तोपची का कार्य करते थे। क्वेश्चन नंबर 10 है, मुगल साम्राज्य में कारखानों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कौन सा इसमें कथन है, इस पर विचार करना है। तो इसमें एक आंसर होगा कूट में। इसमें देखिए यहाँ पर दिया गया है कि कौन कूट में से आंसर सही है, 1 2 3 सही है कि 3 5 सही है कि 4 5 सही है कि 2 4 5 सही है। तो इसमें से चलिए देखते हैं कौन इसमें सही होगा। पहला दिया है इसमें, वे उचित मूल्य पर राजकीय आवश्यकताओं की पूर्ति करते थे, सही है ये। दूसरा है, वे विभिन्न उद्योगों को प्रोत्साहन देते थे, ये भी सही है इसमें। तीसरा है, वे कारीगरों को बेहतर नमूने प्रदान करते थे, ये भी सही है। चौथा, वे सामान्य जन की आवश्यकताओं की पूर्ति करते थे, सामान्य जन की आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं करते थे, गलत है। इसके बाद दिया है, वे बिना किसी राजकीय सहायता के संचालित होते थे, ये भी गलत है। यानी इसमें 1 2 3 सही है और 4 5 इसमें गलत है। तो इसमें जो कूट होगा इसका आंसर हो जाएगा ए, यानी 1 2 और 3 सही है।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, खफी खां को मुंतखबुल लुबाब की रचना गुप्त रूप से करनी पड़ी क्यों की? क्यों करनी पड़ी? क्योंकि इसका आंसर होगा सी, औरंगजेब इतिहास लेखन के विरुद्ध था। औरंगजेब जो है इतिहास लेखन के विरुद्ध था, इसलिए गुप्त रूप से खफी खोदा खफी खां द्वारा लिखा गया मुंतखब उल लुबाब। क्वेश्चन नंबर बारह है, जिस मुगल सम्राट ने फारसी में आत्मकथा लिखी उसका नाम है। तो अपनी आत्मकथा किस मुगल बादशाह ने लिखा था फारसी में? तो वे थे जहांगीर। जहांगीर ने लिखी थी और पुस्तक का नाम है तुजुके जहांगीरी। पुस्तक का नाम है जो आत्मकथा लिखी थी जहांगीर स्वयं द्वारा, तो उसका नाम है तुजुके जहांगीरी। क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्नलिखित में से कौन यूरोपवासी सर्वप्रथम भारत आए? तो ये आसान क्वेश्चन है, तो कौन आए थे सबसे पहले? तो ये आए थे पुर्तगाली। क्वेश्चन नंबर चौदह है, ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत में व्यापार प्रारंभ करने की आज्ञा सबसे पहले किस सम्राट ने दी? तो सबसे पहले किस सम्राट ने दी थी? तो ये सम्राट थे जहांगीर। आंसर होगा बी, जहांगीर। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, द्वितीय पुर्तगाली वाणिज्यिक अभियान के नेता का नाम था। द्वितीय पुर्तगाली जो वाणिज्यिक अभियान के नेता का नाम था, इनका नाम था अल्वारेज काब्राल। आंसर होगा A, Alvares Cabral. Question number सोलह है, मराठों के विरुद्ध अहमद शाह अब्दाली को समर्थन देने के लिए शुजाउद्दौला केवल इसलिए प्रेरित हुआ क्यों कि क्योंकि वह अपने स्वयं के राज्य को सुरक्षित रखना चाहता था। सी आंसर होगा इसका। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, प्रथम अंग्रेजी फैक्ट्री कहाँ स्थापित हुई? तो प्रथम अंग्रेजी फैक्ट्री स्थापित हुई कहाँ पर? सूरत में। क्वेश्चन नंबर अठारह है, सिखों को एक सैन्य लड़ाकू जाति के रूप में परिणित करने का प्रारंभ किया। सिखों को एक सैन्य लड़ाकू जाति के रूप में परिणित करने का कार्य किया था गुरु हर गोविंद ने। आंसर होगा ये गुरु हर गोविंद ने।
क्वेश्चन नंबर 19 है, कथन और कारण से है। देखिए इसमें कथन दिया है या वक्तव्य दिया है, मुगलों का सैन्य संगठन प्रारंभिक 18वीं शताब्दी में ध्वस्त हो गया। इसके बाद दिया है जागीरदारी व्यवस्था में संकट की स्थिति थी। तो ए आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या भी करता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर 20 है, मोकासा शब्द का अर्थ था। मोकासा शब्द का क्या अर्थ था? तो मोकासा शब्द का अर्थ था नगद वेतन के बदले दिया गया भूमि अनुदान। यानी वेतन के बदले में भूमि दे दिया जाता था, उससे जो राजस्व होता था वो वेतन के रूप में सैनिक अपना जो है प्रयोग करते थे या लेते थे। इसी को मोकासा कहा जाता था। और यह मोकासा जो व्यवस्था लागू की गई थी मराठा शासन में लागू की गई थी, मराठा शासन में। इसका आंसर होगा बी होगा। क्वेश्चन नंबर 21 है, शिवाजी का राज्याभिषेक किस जगह हुआ उसका नाम है? तो शिवाजी का राज्याभिषेक किस जगह हुआ था और उसका नाम क्या है? तो इनका राज्याभिषेक हुआ था रायगढ़ में। ये रायगढ़ में हुआ था 1674 ईस्वी में, रायगढ़। और जो इनका राज्याभिषेक कराए थे विश्वेश्वर, इनका नाम था पंडित विश्वेश्वर, या इनको गंगा भट्ट के नाम से भी जाना जाता था, जिन्होंने राज्याभिषेक कराया था शिवाजी का, बनारस के थे ये। क्वेश्चन नंबर 22 है, जिस शासक के शासनकाल में पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ उसका नाम है? तो उसका नाम क्या है? तो वे थे बालाजी बाजी राव। बालाजी बाजी राव के समय जो है 1761 में पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ था मराठों के बीच और अहमद शाह अब्दाली के बीच। तो उस समय जो है पेशवा थे बालाजी बाजी राव। क्वेश्चन नंबर 23 है, नीचे कुछ कूट दिए गए हैं और उसकी सहायता को तिथि क्रम के अनुसार रखना है। तो पुरंदर की संधि कभी, पहले इसका डेट याद रहेगा तो क्रम से बैठा सकते हैं इसमें। चलिए देखते हैं पुरंदर की संधि कब हुई थी। ये हुई थी 1665 ईस्वी में पुरंदर की संधि। सूरत की लूट कब हुई थी? तो सूरत की लूट हुई थी 1664 ईस्वी में, 1664। शाइस्ता खां के सिर पर लूट कब हुआ था? तो ये 1663 ईस्वी में। और इसके बाद दिया है तोरण विजय।
तो तोमर विजय हुआ था सोलह सौ छियालीस ईस्वी में। अब इसका आंसर मिला सकते हैं, ए इसका आंसर होगा। सबसे पहले चार, इसके बाद तिरसठ, चौंसठ, पैंसठ, यानी चार तीन दो एक, नीचे से क्रम में है ये, नीचे से क्रम में है ये, चार तीन दो एक, इसका आंसर ए सही होगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, जिस वर्ष शिवाजी ने शाइस्ता खां को पराजित किया वह है। तो अभी बताएं शाइस्ता खां को शिविर पर लूट कब हुआ था, तो वह है सोलह सौ तिरसठ ईस्वी में। कब हुआ था? सोलह सौ तिरसठ ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, निम्नलिखित में से किसे अंग्रेजों को बंगाल, बिहार और उड़ीसा के दीवानी अधिकार प्रदान किए गए? तो ये प्रदान किए गया था शाह आलम द्वितीय को। आंसर होगा ये शाह आलम द्वितीय को। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, रॉबर्ट क्लाइव जिस रूप में पहली बार बंगाल आया वह था। तो पहली बार जब बंगाल आया तो रॉबर्ट क्लाइव, तो वो था, तो इसका आंसर होगा डी, कलकत्ता पर पुनः कब्जा करने और अभियान दल के नेता के रूप में। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, बक्सर के युद्ध के समय बंगाल का नवाब कौन था? बक्सर के युद्ध के समय बंगाल का नवाब कौन था? तो वो था उस समय मीर जाफर, मीर जाफर था। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, निम्नलिखित में से किस स्थान समूह की जमींदारी इब्राहिम खान ने अंग्रेजों को बख्श दी थी? तो वह स्थान समूह है, आंसर होगा ये सूतानाती, कालीकाता एवं गोविंदपुर। ये सौंपी थी सोलह सौ अंठानवे ईस्वी में। डेट पूछता है अगर, सोलह सौ अंठानवे ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी को दे दिया गया था ये इब्राहिम खान ने। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, बंगाल के दोहरे शासन को किस अंग्रेज शासक ने समाप्त किया था? तो बंगाल के दोहरे शासन को किस अंग्रेज शासक ने समाप्त किया था? तो ये समाप्त किए थे वारेन हेस्टिंग्स ने। आंसर होगा B, Warren Hastings. Question number तीस है और अंतिम क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस इतिहासकार ने यह कहा कि सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी से सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी की अवधि में बंगाल का शासन एक डाकू राज्य था? तो ये कहे थे के एम पणिक्कर ने, के एम पणिक्कर ने। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।